नमस्कार साथियों स्वागत है आप सभी का हमारे से टूप चैनल यातिर सुब्धा में आज किस वीडियों हम बात करेंगे IRCTC के एक आप्शन के बारे में तो चलिस वीडियो को सुरू करते हैं तो साथियों जैसा कि आप इस क्रिम पर देख सकते हैं यहाँ पर लिखा है Add Infant Without Birth साथियों जब आप train ticket book करते हैं तो आपको वहाँ पर यह option देखने को मिल जाता है इस option का use कब किया जाता है साथियों जैसा कि यहाँ लिखा है Add Infant Without Birth Add मतलब होता है ticket book करने के लिए add करना Infant मतलब होता है बच्चा Without birth मतलब बिना बर्द के. साथ्यों, अगर आप एक बच्चे का टिकट बुक करना चाते हैं बिना बर्द के, तो आपको इस option को select करना है. Simply साथियों अगर आप एक बच्चे का टिकट बुक करना चाते हैं जिसकी एज चार साल या उससे कम है तो आपको इस option पर क्लिक करना होता है और टिकट को बुक करना होता है तो साथियों अगर आप एक टिकट बुक करना चाते हैं किसी बच्चे का जिसकी एज चार साल या उससे कम है जिसके लिए आपको बर्थ नहीं चाहिए तो आप इस option पर क्लिक करके उस बच्चे का टिकट बुक कर सकते हैं तो सिंपली साथियों एड इंफेंट बिदाउट बर्थ में आप एक बच्चे का टिकट बुक करते हैं जिसकी एज चार साल या उससे कम होती है जिसके लिए उसको कोई भी बर्थ अलाट नहीं की जाती है आई होप आपको इस वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा प्लिस इस वीडियो को लाइक करें हमारे चनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन जरु दबाएं मिलेंगे नेक्स वीडियो में एक नहीं जानकारिक साथ धन्यवाद